रूस और Ukraine युद्ध को लेकर दुनिया में उथल पुथल मची है और इन सबके बीच भारत अचानक वैश्विक कूटनीति के केंद्र में आ गया है। इस सिलसिले में चीन, मेक्सिको, ब्रिटेन और रूस के विदेश मंत्रियों की भारत यात्रा को महत्वपूर्ण माना जा रहा है। रूस और ब्रिटेन के विदेश मंत्री आज रात भारत पहुंच रहे हैं। रूस के विदेश मंत्री Sergei Lavrov 31 मार्च से 2 दिवसीय भारत यात्रा पर आ रहे हैं और अभी वे अपनी चीन यात्रा पर हैं। उनके दौरे को इसलिए अहम माना जा रहा है कि Ukraine पर हमले के बाद वो पहली बार भारत आ रहे हैं। नई दिल्ली में होगी अहम बैठक। भारत सस्ते दाम पर रूस से कच्चा तेल खरीदने जा रहा है, तो किस तरह की मुद्दों पर बातचीत हो सकती है, क्या क्या समझौते हो सकते हैं? नेटो सदस्य देशों ने रूस पर एक साथ कई प्रतिबंध लगाए हैं। ऐसे में रूस को दोस्त के तौर पर सिर्फ भारत और चीन ही इस वक्त नजर आ रहा है। इसलिए अपने चीन दौरे के बाद रूस के विदेश मंत्री भारत दौरे पर आ रहे हैं। अमेरिका में अंतर्राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था के डिप्टी एनएसए दलीप सिंह भी भारत आ रहे हैं। दलीप सिंह 30 और 31 मार्च को भारत दौरे पर रहने वाले हैं। ये दौरा ऐसे समय पर है जब रूस के हमले को लेकर पश्चिम देशों ने रूस से संबंध तोड़ लिए हैं, लेकिन भारत ने अपने रिश्ते अभी भी रूस के साथ बरकरार रखे हैं और इस पूरे युद्ध के बीच भारत तटस्थ भूमिका निभाता हुआ नजर आ रहा है। रूस के अनुचित युद्ध पर दलीप सिंह इसके परिणामों और विश्व युद्ध अर्थव्यवस्था पर इसके प्रभावों को लेकर समकक्षों के साथ वार्ता करेंगे। इसके अलावा रूसी राजदूत डेनिस अलिपोव भी भारत आ चुके हैं। उन्होंने कहा, भारत रूस संबंधों सहित पूरी दुनिया पर पड़ेगा युद्ध का असर, प्रभाव की कल्पना भी नहीं की जा सकती है। तो कौन कौन से देशों के प्रतिनिधि भारत आ रहे हैं वो इन ग्राफिक्स के जरिए हम आपको जानकारी दे रहे हैं। जर्मन सुरक्षा एवं विदेश नीति सलाहकार जेंस प्लॉटनर ने भी 30 मार्च को दौरा करना है। दोनों के बीच द्विपक्षीय मुद्दों पर बातचीत हुई। ये मुलाकात ऐसे समय पर हुई जब कई देशों के बड़े अधिकारी भारत दौरे पर हैं और अहम द्विपक्षीय और बहुपक्षीय चर्चा हो रही है। इसके साथ ब्रिटेन की विदेश मंत्री भी भारत पहुंचने वाली हैं। ट्रस नई दिल्ली में भारतीय विदेश मंत्री एस जयशंकर से मुलाकात करेंगे। मुलाकात में द्विपक्षीय, क्षेत्रीय और वैश्विक मुद्दों पर चर्चा होगी। पिछले कुछ हफ्तों में ऑस्ट्रिया और यूनान के विदेश मंत्रियों ने भी भारत का दौरा किया। माना जाता है ट्रस और जयशंकर की बातचीत काफी अहम होने वाली है। इस यात्रा से कारोबार, निवेश, विज्ञान, रक्षा एवं कई मुद्दों पर मदद पर चर्चा होगी। रूस के विदेश मंत्री Sergei Lavrov 2 दिन आधिकारिक दौरे पर हैं। चीन में 2 दिवसीय दौरा करने के बाद Sergei Lavrov का ये उच्च स्तरीय दौरा माना जा रहा है।